बीबीसी ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन एक यूनाइटेड किंगडम का राष्ट्रीय प्रसारक है, जो आप देखेंगे लंदन में ब्रॉडकास्टिंग हाउस पर आधारित है। और अभी आप लोग देख रहे होंगे कि हमारे देश में काफ़ी चर्चा हो रही है बीबीसी की, क्योंकि एक डॉक्यूमेंट्री इसके द्वारा लाई गई है। और जो गुजरात में दंगे हुए थे ना, 2002 की बात कर रहा हूं, तो उसी पर आप देखेंगे जो अभी प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं, 2002 में एक गुजरात के मुख्यमंत्री थे, तो मोदी की भूमिका पर सवाल उठाए गए हैं इसमें। और इसका नाम क्या है? इंडिया द मोदी क्वेश्चंस, जो अभी हाल ही में आई हुई है, और इसका विरोध भी किया जा रहा है। भारत में आप देख रहे हैं कई जगह इस पर बैन भी लगा दिया गया है। और बीबीसी पर पहले भी सवाल उठते रहे हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और गुजरात दंगों की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं अयोध्या से जब कार सेवक लौट रहे थे तो गोधरा कांड होता है, उसके बाद आप देखते हैं कि गुजरात में दंगे होते हैं, तो उसी की बात हो रही है। अगर एक बार आप लोग गुजरात को देखना चाहें ना तो चलिए देख लेते हैं। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है। भारत में आप लोग जाएंगे तो ये आप लोगों को गुजरात देखने को मिल जाएगा। और आप देखेंगे गांधीनगर इसकी राजधानी है, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से लगती है। और इसे राज्य बनाने की बात करें तो आप देखेंगे कि 1 मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। और विधानसभा में यहाँ एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं। एक लाख एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में आपका गुजरात फैला हुआ है। और ये कहाँ की एजेंसी है, कहाँ की न्यूज एजेंसी है, तो आप देखेंगे यूनाइटेड किंगडम। इसे आप लोग ब्रिटेन के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? ब्रिटेन के नाम से भी जानते हैं। और इसमें आप देखेंगे कि इसकी राजधानी की अगर बात करें तो लंदन इसकी राजधानी आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। तो आप देखेंगे कि बीबीसी कैसे काम करता है। सबसे पहले तो आप लोगों के दिमाग में यही सवाल आता है। तो बीबीसी यानी कि broad British broadcasting corporation Britain का नेशनल ब्रॉडकास्टर है और राजधानी लंदन में इसका मुख्यालय आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना तो पक्का इससे क्वेश्चंस पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है। तो इसका मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? लंदन में। आप देखेंगे कि यह दुनिया का सबसे पुरानी ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज है और 18 अक्टूबर 1922 को लंदन में इसकी औपचारिक तौर पर स्थापना हुई थी। और आप देखेंगे कि 14 नवंबर 1922 को इसने अपने पहली डेली रेडियो सेवा शुरू की थी। वहीं 11 मई 1940 को बीबीसी की हिंदुस्तानी सेवा ने अपना पहला प्रसारण किया था। और बीबीसी की की ही रिपोर्ट के अनुसार यह अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू समेत यह दुनिया की 40 भाषाओं में अपनी सेवाएँ देता है। कितना? 40 भाषाओं में, पूरी दुनिया में फैला हुआ है। और वर्तमान में रेडियो, टीवी, डिजिटल मीडिया में इसकी सेवाएँ जारी है। और बीबीसी का संचालन बीबीसी ट्रस्ट के अधीन होता है। और अपनी एनुअल रिपोर्ट में बीबीसी ने बताया था कि ट्रस्ट से कार्यकारी मंडल अलग है और महानिदेशक पद पर बैठा व्यक्ति इसका संचालन करता है। और कहते हैं कि रॉयल चार्टर है ना, उसके द्वारा ये संचालित होता है। और इसके डिस्ट्रीब्यूशन की कमांड भी उसके हाथों में है। फंडिंग की बात करें तो इसके राजस्व का बड़ा हिस्सा बीबीसी स्टूडियो से आता है, जो इसके प्रोग्राम्स और सर्विसेज को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बेचता है। और बीबीसी समाचार सेवा, वर्ल्ड न्यूज, डिजिटल की डिजिटल की रिपोर्ट्स के डिस्ट्रीब्यूशन से भी राजस्व आता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि कोई एजेंसी है तो उसे चलाने के लिए पैसे की दाम की भी तो जरूरत होती है ना। इन्फॉर्म, एजुकेट और एंड इंटरटेन अपनी वेबसाइट पर BBC inform, educate and entertain का दावा भी करता है। बीबीसी का कहना है कि हमारे मिशन सूचना देना, शिक्षित करना और मनोरंजन करना है। इसने छह उद्देश्य तय कर रखे हैं, जिसमें आप देखेंगे नागरिक समाज को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण घटनाओं और विचारों में अपने दर्शकों को शामिल करना, समसामयिक मामलों की खबरें और तथ्यात्मक प्रोग्रामिंग करना, ब्रिटेन और यहाँ के समुदाय का प्रतिनिधित्व करना और विभिन्न सांस्कृतिक और दृष्टिकोणों के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना, इसके क्या है उद्देश्य। और अपने दर्शकों को एजुकेट करना और सीखने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देना और इसके मिशन के केंद्र में शामिल रहा है। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों की वैश्विक समझ का समर्थन करते हुए ब्रिटेन को दुनिया में और दुनिया को ब्रिटेन में प्रदर्शित करना भी इसका उद्देश्य रहा है। और बीबीसी के अनुसार वह सांस्कृतिक, रचनात्मक और खेल गतिविधियों में रुचि, जुड़ाव और भागीदारी को भी प्रोत्साहित भी करता है। फिर आप देखें क्यों लगते हैं इस पर प्रोपेगेंडा फैलाने के आरोप इस पर। तो आप देखें भारत सरकार के सूचना प्रसारण मंत्रालय से जुड़े एक अधिकारी कहते हैं कि समय समय पर बीबीसी की ऐस, ऐसी रिपोर्ट सामने आती रहती हैं जिन पर संदेह होता है। वो दावा करते हैं कि बीबीसी की वेबसाइट पर भारत पर शासन करने वाले मुगलों का महिमा मंडन और सरकार के खिलाफ अराजक तत्व या घटनाओं को प्रमुखता देती है और जैसी खबरें दिखाई जाती हैं, यानी कि भारत के खिलाफ इसे मान लिया जाता है। और भारतीय जवानों के शहीद होने की जगह पर बीबीसी ने कई बार मारे गए का प्रयोग किया है या किससे संवेदनशीलता है। यानी कि आप देखेंगे हमारे देश में कई बार हमारे सैनिक शहीद हो जाते हैं ना, तो उसी की बात हो रही है कि उन्हें कह दिया जाता है कि मारे गए। और ये तो आप लोग देखते हैं हमारे देश के कई बार नेता भी कह देते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप देखिए वो शहीद हुए हैं, वो देश के लिए शहीद हुए हैं।
और आप देखेंगे कि कोरोना के समय भी बीबीसी पर भारत विरोधी खबरें प्रकाशित करने का आरोप लगा था और इन खबरों में दिखाया गया था कि भारत में कोरोना की स्थिति हद से ज़्यादा भयावह है। और लेखक और पॉलिसी कमेंटेटर शांतनु गुप्ता ने बीबीसी समेत वेस्टर्न मीडिया के 550 लेखों का विश्लेषण कर रिपोर्ट दी और उसके मुताबिक इसमें 50 फीसदी खबरें केवल बीबीसी ने ही प्रकाशित की थी, प्रसारित की थी। और देखिए, एक पक्ष हमारे देश में इसके पक्ष में भी रहता है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए, क्योंकि कोरोना महामारी में हमने देखा है कि जो सरकार की तरफ से आंकड़े बताए जा रहे थे, हमारा देश के ही कुछ लोग, बहुत सारे लोग आप देखते होंगे कि उससे कहीं ज्यादा आंकड़े होने की बात कर रहे थे। मौत के आंकड़े देख लीजिए, समझ रहे हैं आप लोग। और अभी जो गुजरात दंगे पर आई है ना, इसका भी आप देखिए कि बहुत सारे लोग अभी जो प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं उन्हें जिम्मेदार ठहराते हैं, ये भी आपको मालूम होगा। दुष्प्रचार में शीर्ष पर बीबीसी, तो कोरोना काल में वेस्टर्न मीडिया पर रिसर्च स्टडी करने वाले शांतनु गुप्ता के मुताबिक बीबीसी, न्यूयॉर्क टाइम्स और वॉशिंगटन पोस्ट ने अपनी खबरों में भारत में कोविड संक्रमण और मौतों की बड़ी संख्या का बार बार उल्लेख किया है और इसके जरिए उन्होंने दुनिया भर में भारत की ऐसी तस्वीर पेश करना चाहिए कि महामारी से ज्यादा सबसे ज्यादा प्रभावित कर भारत ही है, जबकि वेस्टर्न कंट्री को अपने गिरेबान में झांक कर देखना चाहिए था। और वो कहते हैं कि तब भारत में प्रति 10 लाख जनसंख्या पर संक्रमित और मौतों का आंकड़ा देखा जाए तो भारत की स्थिति बहुत अच्छी थी और बाद में पूरी दुनिया में देखा जाए तो भारत कोविड से मुकाबला कर कितनी तेजी से उभरा है। उन्होंने अपनी स्टडी में बताया कि कोरोना महामारी को लेकर भारत के खिलाफ दुष्प्रचार के मामले में बीबीसी शीर्ष पर रहा है। आईआईएमटी नोएडा में मीडिया शिक्षक डॉक्टर निरंजन कुमार का मानना है कि भारत को लेकर कई मौकों पर बीबीसी की रिपोर्ट नेगेटिव रही है और केवल भारत ही नहीं, तीसरी दुनिया के देशों के प्रति बीबीसी का रवैया ऐसा दिखा जैसे वह इन देशों को कंट्रोल कर रहा हो। हालांकि वो यह भी कहते हैं कि बीबीसी ने अपनी कई रिपोर्ट्स से मिसाल भी पेश की है और अवार्ड भी अपने नाम जीते, लेकिन प्रोपेगेंडा से बचना इसे चाहिए। वो कहते हैं कि आप देखिए इस तरह की कोई भी, आप लोग देखिए मीडिया हमारे देश में, आप देखते होंगे कि एक पक्ष ऐसा लगता है कि पूरा सरकार की तारीफ ही तारीफ में लगा हुआ है। अगर दूसरे पक्ष को देखें आप लोग तो ऐसा लगता है कि आप देखें कि वो सरकार की बुराइयां ही बुराइयां निकालने को लगा हुआ है। लेकिन न्यूज़ चैनलों का मतलब यही रहता है कि सरकार से सवाल पूछें, जो सरकार की सच्चाई है, जो आप देखिए अच्छी योजना है, उनको जनता तक पहुंचाए। लेकिन आप देखते हैं एक तरफा हमारे देश में रहता है। इस पर बीबीसी क्या कहता है, तो बीबीसी का आरोप लग आरोप लगते रहे और वह वही बीबीसी का कहना है कि वो किसी भी तरह के बाहरी हितों और समझौते से पूरी तरह स्वतंत्र है जो हमारी संपादकीय नीतियों पर असर डाले डाल सके। बीबीसी चार्टर ने बताया कि हमारी फंडिंग ब्रिटेन में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस तरह होती है और इसमें बीबीसी की स्वतंत्रता के बारे में भी जानकारी दी गई है। और बीबीसी कहता है कि हमारे तो हमारा तो विश्वास का रिश्ता अपने दर्शकों के साथ है और उसके केंद्र में निष्पक्षता है।
हम अपने हर कंटेंट में हर विषय को पूरी निष्पक्षता के साथ सामने रखते हैं ताकि सभी तरह के विचार सामने आ सके। हम सभी अहम तथ्यों को ईमानदारी खुले दिमाग के साथ परखेंगे। और उनका यह भी कहना है कि हमारे दर्शकों को पूरी तरह आश्वस्त रहना चाहिए कि हमारा निर्णय बाहरी हितों, राजनीतिक या फिर व्यवसायिक दबाव या व्यक्तिगत इच्छाओं से प्रभावित नहीं होते हैं। कुछ और आप देखेंगे अहम पॉइंट है इसमें। नवंबर 1922 में बीबीसी का बुलेटिन दो बार जाना शुरू हुआ था। एक बार यह सामान्य गति से जाता था और दूसरा बार आप देखें धीमी गति से प्रसारित किया जाता था और श्रोताओं से अपनी पसंद बताने को कहा गया था। फिर आप देखें जब 2000 जब 1923 में जब इसकी शुरुआत की गई तब इसकी लाइसेंस फीस 10 सीलिंग यानी कि करीब आधी पाउंड की थी और इसे टीवी सेट वाले हर घर को देना होता था और जिससे बीबीसी को फंडिंग में मदद मिल सके। और अब कंजर्वेटिव सरकार के जमाने में यह एक सौ उनसठ पाउंड हो गई। और कंजर्वेटिव सरकार का कहना है कि बीबीसी का फंडिंग मॉडल बदलना चाहिए, वह इसे खत्म करने के बारे में विचार भी कर रही है। बीबीसी के इंटरव्यू में जेरेमी पैक्समैन ने ब्रिटेन के गृह मंत्री माइक हार्वर्ड से बारह बाय बारह मई उन्नीस सौ संतानवे में एक ही सवाल पूछा था। यह सवाल जेल सेवा के प्रमुख की बात न माने जाने पर जाने की धमकी से जुड़े हुए विवाद था। द्वितीय विश्व युद्ध में प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने बीबीसी रेडियो पर 33 बार भाषण दिया था। तो आप समझ सकते हैं कितनी महत्वपूर्ण है उस तरह उस समय की एजेंसी। बीबीसी दुनिया में 42 भाषाओं में प्रसारित होता है और 1932 में बीबीसी वर्ल्ड सर्विस के लॉन्च के बाद से यह ब्रिटेन की सॉफ्ट पावर का अहम हिस्सा भी बना। इसे कई बार फंड की कमी हुई, अपने आउटपुट में कमी लाना पड़ी और डिजिटल फर्स्ट मॉडल अपनाने के लिए चीनी, हिंदी, अरबी समेत नौ भाषाओं को रेडियो ब्रॉडकास्ट से हटाने का प्रस्ताव भी दिया गया। और बीबीसी पर आप देखें दुनिया का सबसे लंबा चलने वाला रेडियो ड्रामा कार्यक्रम द आर्चर्स इकहत्तर साल का हो गया है और यह गांव में कृषि समुदाय के बीच काफी लोकप्रिय है। यह एक काल्पनिक गांव एम्ब्रिज पर आधारित है और यह द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए बनाया गया था और तब से यह ब्रिटिश संस्कृति का अहम हिस्सा भी बन गया है। इसकी story लाइन में समाज में हो रहे बदलाव को भी शामिल किया गया है। और बीबीसी के फ्रेंच भाषा के radio station presenter Frank Bauer ने 517 बार नाजी शासन के अधीन आ गए फ्रांस को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान लंदन से संबोधित किया था। और ओपन यूनिवर्सिटी से डिग्री लेने वाले 20 लाख लोगों ने ओपन यूनिवर्सिटी को धन्यवाद दिया, जो 1970 के दशक की शुरुआत से ही बीबीसी के साथ काम कर रही है और ऐसे बीबीसी के माध्यम से घर ही घर पर ही रहकर पढ़ाई करना संभव हो पाया है। अब इसकी अधिकतम सामग्री ऑनलाइन उपलब्ध रहती है। अच्छी बात है। आप देखें साल उन्नीस सौ तिरपन में जब महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की ताजपोशी हुई थी तब दो करोड़ दस लाख लोगों ने इसे बीबीसी टीवी पर देखा था। यह टीवी पर प्रसारित किया गया पहला बड़ा कार्यक्रम था। और जब महारानी एलिजाबेथ के ताबूत को लंदन की सड़कों से उनके अंतिम संस्कार के बाद वेस्टमिंस्टर एबे ले जाया गया था, तब आप देखेंगे 19 सितंबर को दो करोड़ चौबीस लाख लोगों ने बीबीसी का प्रसारण देखा था। तो आप समझ सकते हैं कि यूके में बीबीसी कितना पॉपुलर है। तो ये शॉर्ट कहानी है किसकी? बीबीसी की, ठीक है। और किसी की टॉपिक के बारे में जानना हो तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।